हेलो नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार आपका स्वागत है आपके अपने चैनल में। आज का पहला मुकाबला और लीग का चौबीसवां मुकाबला खेला जाएगा किंग्स इलेवन पंजाब और कोलकाता नाइट राइडर्स के बीच में। शेख जायद स्टेडियम पे दोपहर से साढ़े तीन बजे से ये मैच को खेला जाएगा। चलिए बात करते हैं दोनों ही टीमों के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की। तो किंग्स इलेवन पंजाब की तरफ से प्लेइंग इलेवन है नंबर एक क्रिस गेल, नंबर दो mayank agarwal, नंबर तीन लोकेश राहुल, नंबर चार निकोलस पूरन, नंबर पाँच प्रभसिमरन सिंह, नंबर छः मनदीप सिंह, नंबर सात मुजीबुर रहमान, नंबर आठ अर्शदीप सिंह, नंबर नौ ravi bishnoi, नंबर दस शेल्डन कॉट्रल और नंबर ग्यारह मोहम्मद शमी। किंग्स इलेवन पंजाब के फैंस के लिए खुशी की बात यह है कि क्रिस गेल विस्फोटक बल्लेबाज वो अवेलेबल है और आज के मैच में वो खेल सकते हैं। पिछले मैच में भी खेल सकते थे, लेकिन अपने पेट की दर्द की वजह से वो खेलने पे ऐसा अनिल कुंबले ने बताया, लेकिन आज के मैच में पूरी तरह से फिट है और वो खेल सकते हैं। मैक्सवेल को रिप्लेस करके खेलेंगे क्योंकि मैक्सवेल क्योंकि ग्लेन मैक्सवेल भी आउट ऑफ फॉर्म है, तो उनको रिप्लेस कर सकते हैं और वो बाहर कंट्री के खिलाड़ी, और आप सभी को पता है कि एक टीम में चार ही बाहर कंट्री के खिलाड़ी खेल सकते हैं, तो मैक्सवेल को रिप्लेस करके क्रिस गेल आज के होने मैच में खेल सकते हैं। और उसके अलावा टीम में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिले हैं, बाकी टीम सेम है पिछले मैच की। अभी बात करते हैं कोलकाता नाइट राइडर्स के प्लेइंग इलेवन की। नंबर एक rahul tripathi, नंबर दो शुभमन गिल, नंबर तीन नीतीश राणा, नंबर चार इयॉन मॉर्गन, नंबर पाँच दिनेश कार्तिक, नंबर छः आंद्रे रसल, नंबर सात सुनील नारायण, नंबर आठ पैट कमिंस, नंबर नौ कमलेश नागरकोटी, नंबर दस शिवम मावी और नंबर ग्यारह वरुण चक्रवर्ती। कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम में भी कोई चेंजेस देखने को नहीं मिला, लेकिन शायद हो सकता है कि उनकी टीम में एक चेंजेस देखने को मिले, जो कि कुलदीप यादव इस टीम में खेल सकते हैं, क्योंकि इस पिच पे स्पिनरों को हेल्प मिलती है, तो वो कोलकाता नाइट राइडर्स की टीम एक अतिरिक्त स्पिनर के साथ खेल सकती है, तो उनके पास कुलदीप यादव का ऑप्शन अवेलेबल है। तो हो सकता है कि आज के मैच में वो खेले, लेकिन कुलदीप यादव किसको रिप्लेस करके खेलेंगे, ये भी टीम के लिए सबसे बड़ी समस्या है। किंग्स इलेवन पंजाब को आज का मैच जीतना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि उनका लीग में सातवां मैच है और सात मैच में उन्होंने सिर्फ एक ही मैच जीता है। तो अगर वो आज का मैच नहीं जीतते तो हो सकता है कि उनको इस लीग से बाहर जाना पड़े, क्योंकि इस मैच के बाद उनके सात मैच बचते हैं और सात मैच में से उनको सात में ही जीतने पड़ेंगे। सात में से सात मैच जीतना थोड़ा डिफ़िकल्ट है, इसलिए उनको आज का मैच जीतना बहुत ज़रूरी है।
पंजाब की तरफ से बैटिंग अच्छी देखने को मिल रही है, लेकिन बॉलिंग अभी तक उनकी तरफ से कुछ अच्छी देखने को मिले नहीं है। पिछले दोनों ही मैच में बॉलरों ने बहुत ही गंदी तरह से बॉलिंग की, जिसकी वजह से उनको विकेट्स नहीं मिले और रन्स भी बहुत देने पड़े। लेकिन पिछले मैच की अगर बात करें तो डेथ्स ओवर में अर्शदीप सिंह और ravi bishnoi ने काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हुए अपने टीम्स को टाइम पे विकेट दिलाए। इन दोनों ही बॉलर में दो ओवर में तीन विकेट चटकाए थे, जो कि अच्छी बात है, क्योंकि ये विकेट्स अगर नहीं गिरते तो सामने वाली टीम 200 प्लस का स्कोर आराम से बना सकती थी, क्योंकि दोनों ही प्लेयर सेट थे। पंजाब की तरफ से पिछले दोनों ही मैच में बहुत ख़राब बॉलिंग देखने को मिली। पिछले जो दो मैच खेले वो दोनों ही मैच में सामने वाली टीम ने पहले विकेट के लिए हंड्रेड प्लस रन की पार्टनरशिप की थी। इससे हमें समझ में आता है कि पंजाब की बॉलिंग किस तरह की रही है अभी तक। पंजाब की अगर मैच जीतना है तो उनको बॉलिंग पे थोड़ा जोर देना पड़ेगा, उनको देखना पड़ेगा कि उनकी बॉलिंग लाइन किस तरह से, और थोड़ा इंप्रूवमेंट करना पड़ेगा। नहीं तो अगर आज के होने वाले मैच में अगर विकेट जल्दी नहीं चटका पाएगा तो सामने वाली टीम बड़ा स्कोर कर सकती है। वैसे पंजाब की टीम को थोड़ी दिक्कतें आ सकती है। पिछले मैच में पंजाब की तरफ से निकोलस पूरन ने काफ़ी अच्छी बैटिंग की थी। सारे बैट्समैन आउट हो गए थे, लेकिन वो अकेले ही अपनी टीम के लिए रन्स बना रहे थे। अच्छे सिक्सेस उन्होंने लगाए, बहुत अच्छा स्कोर किया। इससे समझ में आता है कि निकोलस पूरन काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। आज के आज के मैच में कैसे खेलते हैं वो भी देखने में इंटरेस्टिंग रहेगा। वही कोलकाता नाइट राइडर्स की बात करें तो वो उन्होंने अभी तक पाँच मैचेस खेले और पाँच में से तीन मैचेस जीते हैं और वो points table में चौथे नंबर पे, वो भी ये मैच जीतना चाहेंगे, क्योंकि अगर कोलकाता नाइट राइडर्स इस मैच को जीत लेते हैं तो वो चौथे नंबर से तीसरे नंबर पे आ जाएंगे, तो उनके लिए भी ये मैच जीतना बहुत इंपॉर्टेंट है। कोलकाता नाइट राइडर्स भी ये मैच जीतने के लिए अपनी पूरी कोशिश लगाएंगी। पिछले मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स ने अपने बैटिंग ऑर्डर में कुछ चेंजेस किए थे, जो कि उनके लिए काफ़ी अच्छे रहते। rahul tripathi को उन्होंने ओपनिंग में खिलाया था, जो कि काफ़ी अच्छा रहा और उन्होंने काफ़ी अच्छी बैटिंग की। उन्होंने अकेले ने इक्यासी रन बनाए, उनके इक्यासी रन की मदद से कोलकाता नाइट राइडर्स ने एक अच्छा स्कोर बनाया। जो, जो सामने वाली टीम थी चेन्नई सुपर किंग्स, वो इस स्कोर को बना नहीं पाए और कोलकाता नाइट राइडर्स ने उस मैच को जीत लिया था। आज के होने वाले मैच में भी rahul tripathi ओपन करेंगे शुभमन गिल के साथ में। हमने पहले भी देखा है rahul tripathi जब ओपन करते तो अपने टीम के लिए अच्छे स्कोर्स बनाते हैं। पिछले मैच में rahul tripathi के अलावा और किसी भी बल्लेबाज की तरफ से अच्छी बैटिंग देखने को नहीं मिली है। केकेआर के लिए सबसे बड़ी चिंता की बात है तो दिनेश कार्तिक का फॉर्म। अभी तक एक भी मैच में दिनेश कार्तिक अच्छी बैटिंग नहीं कर पाए, जो कि चिंता की बात है कोलकाता नाइट राइडर्स के लिए। कोलकाता की टीम को दिनेश कार्तिक के बारे में सोचना पड़ेगा, क्योंकि कैप्टन होकर अगर वो एक भी मैच में अगर अच्छे से बैटिंग नहीं कर पाते तो टीम थोड़ी दिक्कतों में आ सकती है। केकेआर की तरफ से बैटिंग कुछ अच्छी देखने को नहीं मिल रही, लेकिन उनके बॉलर अच्छा साथ दे रहे हैं, लेकिन उनके बॉलर्स अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं। सभी बॉलर की तरफ से विकेट्स देखने को मिले और सभी की तरफ से रन भी बहुत कम आए। इकोनॉमी सबका अच्छा था। हम उम्मीद करते हैं कि आज के मैच भी उनके बॉलर्स अच्छी बॉलिंग करके अपने जो बैट्समैनों ने स्कोर किया है उसको हेल्प करे और टीम को जिताने में मदद करे। और आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि इन दोनों में से कौन सी टीम मैच जीतेगी। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और वीडियोस की नोटिफिकेशन डेली पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। और हमारा वीडियो शुरू से अंत तक पूरा देखने के लिए आप सभी को दिल से thank you.